दीप <clears throat> तो ट्रिगर्स के लिहाज से निफ्टी की एक कंपनी और एफएनओ में पाँच कंपनियाँ आज अपने नतीजे घोषित करेगी। तो निफ्टी में अपोलो हॉस्पिटल है और एफएनओ में Bata, Bharat Forge, Page Industries, Trent और अरबिंदो फार्मा अपने नतीजे घोषित करने वाली है। एसपी अपैरल बोर्ड की बैठक है, शेयर बायबैक पे कंपनी जो है वो विचार करेगी, तो यहाँ पे नजर रखेगा। इसके अलावा बिरला सॉफ्ट का जो बायबैक है वो शुरू हो जाएगा और 26 अगस्त को बंद होएगा। इशू साइज जो है 78 लाख इक्विटी शेयर्स का है, ऑफर प्राइस जो है पाँच सौ रुपये प्रति शेयर का है। इसके अलावा बीएसई पे एक लिस्टेड कंपनी थी लॉयल टेक्सटाइल नाम की, लॉयल टेक्सटाइल मिल्स, ये आज से एनएसई पे भी लिस्ट हो जाएगी, तो यहाँ पे नजर रखिएगा। एक्स डेट है निफ्टी की छह कंपनियों की एक्स डेट है। इंडसइंड बैंक साढ़े आठ रुपया, हिंडाल्को चार रुपया, कोल इंडिया तीन रुपया, डिवीज लैब तीस रुपया और ग्रासिम पाँच रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड दिया है और कोटक महिंद्रा बैंक एक रुपये दस पैसे का डिविडेंड इन्होंने दिया है। तो
तो थोड़ा निफ्टी कम बढ़ेगा इस हिसाब से तो।
जी ये तो आप ही बता सकते हैं।
थोड़ा डिविडेंड का हाँ थोड़ा डिविडेंड का असर तो आएगा ना, थोड़ा तो आएगा ना।
हाँ, पचास बावन पॉइंट के आसपास का डिविडेंड है टोटल मिला के।
पचास बावन पॉइंट निफ्टी का?
हाँ अनिल जी, क्योंकि आप टोटल कर लीजिए साढ़े आठ और चार बारह, मतलब तीस रुपये का तो डीवीएस का ही है।
नहीं नहीं, रुपए का तो ठीक है।
हाँ रुपए रुपए का बोल रहा हूँ।
हाँ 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 मुझे लगा मैंने कहा डिविडेंड की वजह से पचास पॉइंट कम बढ़ेगा।
नहीं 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 ऐसा नहीं है।
झटका मत लगाओ ऐसा, बड़ी मुश्किल से तो डबल सेंचुरी लगवा रहे हैं।
नहीं, पचास रुपए का डिविडेंड है तो इसका एडजस्टमेंट होगा।
ठीक बात।
इसके अलावा Balkrishna Industries, Dixon, Indian Energy Exchange, IOC और महानगर गैस की तमाम कंपनियां हैं जिनकी डिविडेंड की एक्स डेट है, तो इनका एडजस्टमेंट देखने मिलेगा। जापान के मार्केट आज बंद है, माउंटेन डे है, इसके लिए बंद है। वही नतीजे आपको अनिल जी ने बताया कि आयशर मोटर्स के काफ़ी बेहतरीन नतीजे है। मैं आपको नंबर्स बता देता हूँ। रेवेन्यूज 72% बढ़े हैं, मार्जिन 18.4% से बढ़ के 24.5, 23.1% का अनुमान था। मुनाफा जो है 611 करोड़ पे आया है, 542 करोड़ के आसपास का अनुमान था, दो करोड़ से बढ़ के ये आया है। कोल इंडिया जोरदार नतीजे, रेवेन्यूज 39% बढ़े, मार्जिन 19% से बढ़ के 35%, 28% का अनुमान था। मुनाफा 8,833 करोड़, 3,170 करोड़ से बढ़ के आया है, 5,717 करोड़ के आसपास का अनुमान था। ई ऑक्शन में करीब 78% के आसपास की बढ़ोतरी देखने मिली है। Tata Consumers in line with estimates numbers है, रेवेन्यूज 11% बढ़े हैं, मार्जिन 13.7% ऑलमोस्ट फ्लैट रहे हैं, थोड़े इंचअप ही हुए हैं और मुनाफा 15% के आसपास बढ़ के आया है। और Aarti Industries operationally slightly better है एस्टिमेट से, रेवेन्यू जो है 50% बढ़े हैं, मार्जिन 19% पे आए हैं, 18% का अनुमान था लेकिन 24% से गिर के 19% पे आए हैं, मुनाफे में 15% के आसपास का उछाल देखने मिला है।
ओके, तो ये है फर्स्ट राउंड ऑफ नतीजे, जिसमें नुपुर से भी जानते हैं कुछ और नतीजे। मॉर्निंग नुपुर, बताइए।
गुड मॉर्निंग। सबसे पहले सेल वहाँ पे थोड़े इनलाइन सेट ऑफ नंबर्स आते दिखे हैं, जो आए हैं वहाँ पे 16% का उछाल है और जो मार्जिन है हालांकि वो पिछले साल से थोड़े से कम होते दिखे लेकिन एस्टिमेट से काफ़ी बेहतर आते दिखे हैं। irctc मिले जुले नतीजे यहाँ भी दिख रहे हैं क्योंकि कंपनी की आय में तो 250।
परसेंट का उछाल आते दिखा है, जो कामकाजी मुनाफा है वो भी 190 परसेंट से बढ़कर इस बार आया है। हालाँकि मार्जिन में यहाँ भी दिखा दबाव दिखा है, 45 परसेंट से 38 परसेंट के आसपास आते इस बार मार्जिन दिखे, लेकिन फिर भी एस्टिमेट से बेटर है। आ, सारे सेगमेंट्स की बात करें तो सारे सेगमेंट में अच्छी रिकवरी आती दिखी है। ग्लेनमार्क फार्मा कमज़ोर नतीजे कंपनी ने रिपोर्ट किए हैं क्योंकि बेस काफ़ी हाई था, लेकिन अनुमान था कि नतीजे भी कमज़ोर ही आएँगे। इस बार की जो आय है वो छः परसेंट से कम होकर आई है, जो कामकाजी मुनाफा है वो 25 परसेंट से गिरा है और जो मार्जिन है वो साढ़े पंद्रह परसेंट के आसपास आते दिखे हैं। मेट्रोपोलिस कमज़ोर नतीजे यहाँ भी कंपनी के और अनुमान से काफ़ी नीचे आते दिखे हैं। जो आय है वहाँ पे 14 परसेंट का डाउनफॉल है, कामकाजी मुनाफा है वो 32 परसेंट से कम होकर आया है और जो मार्जिन है वो 25 परसेंट पे आकर इस बार रुक गए। अबॉट इंडिया काफ़ी म्यूटेड टाइप ऑफ क्वार्टर है कंपनी के लिए, क्योंकि जो आय है वहाँ पे सिर्फ सात परसेंट का उछाल आते दिखा, कामकाजी मुनाफा काफ़ी फ्लैट था और जो मार्जिन है वहाँ हंड्रेड बेसिस पॉइंट का डाउनफॉल आते दिखा था। कैश के स्टॉक्स है, ऑल कार्गो लॉजिस्टिक्स भी आज फोकस में, क्योंकि कंपनी के जो नतीजे वो काफ़ी बेहतर आते दिखे। 70 परसेंट से कंपनी की आय बढ़ी है, मार्जिन्स में भी 170 बेसिस पॉइंट का उछाल आते दिखा। न्यू इंडिया इंश्योरेंस काफ़ी बेहतर नतीजे यहाँ कंपनी के, क्योंकि कंपनी का जो ग्रॉस रिटर्न प्रीमियम है वहाँ छः परसेंट का उछाल है और इस बार कंपनी ने 118 करोड़ का मुनाफा किया है, जो पिछले साल साढ़े पाँच सौ करोड़ का लॉस था।
ओके तो ये है आपके लिए कुछ और नतीजे। अरमान मॉर्निंग बताएँ आप कौन से नतीजे लेकर आए हैं?
जी। <clears throat> सबसे पहले जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन पर ध्यान रखिएगा, नतीजे मिक्स्ड आते हुए दिखे हैं। आय आपको दिखेगा, आय में लगभग दो परसेंट की गिरावट आती हुई दिखी है। वही जो कंपनी को इबिटा का जो घाटा था 1715 करोड़ का, वो इस बार मुनाफा आता हुआ दिखा है 534 करोड़ का। ऑयल इंडिया के नतीजे वो भी मिक्स्ड आते हुए दिखे हैं। आय आपको 33 परसेंट बढ़ी हुई दिखेगी और मार्जिन जो है, मार्जिन में भी आपको थोड़ा इंप्रूवमेंट देखा गया है, 43.7 परसेंट से बढ़कर 44.2 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं। हालाँकि मुनाफा जो है, मुनाफे में आपको 5 परसेंट की कटौती दिखेगी। किम्स के अगर नतीजे देखें तो नतीजे कमजोर आते हुए दिखे हैं। हालाँकि जो आय है, आय में आपको फ्लैटिश दिखेगा, लगभग 5 परसेंट की बढ़ोतरी है, पर मार्जिन में कट देखा गया है, 30.4 परसेंट से घटकर 27.7 परसेंट पर आते हुए दिखे और मुनाफे में भी आपको 21 परसेंट की कटौती देखी गई है। रेडिको खेतान की अगर बात करें तो नतीजे मिक्स्ड आते हुए दिखे हैं। आय लगभग 27 परसेंट बढ़कर आई है, पर मार्जिन पर कट देखा गया है 15.4 परसेंट से घटकर 12.2 परसेंट पर, और मुनाफा देखेंगे, मुनाफा लगभग फ्लैट रहा है। वहीं मझगांव डॉक की अगर बात करेंगे तो बढ़िया नतीजे आते हुए दिखे हैं। आय लगभग चौरासी परसेंट बढ़कर आई है, मार्जिन में भी इंप्रूवमेंट देखा गया है 5.8 परसेंट से बढ़कर 7.8 परसेंट पर, और मुनाफा देखेंगे, मुनाफा लगभग 93 करोड़ से बढ़कर 217 करोड़ पर आता हुआ दिखा है। और आईटीआई की अगर बात करें तो नतीजे जो हैं उनके वो जो लॉस है, वो घाटा जो है वो बढ़ चुका है। आय में आपको दिखेगा 28 परसेंट की कटौती और घाटा भी लगभग 88 करोड़ से बढ़कर लगभग 100 करोड़ पर आता हुआ दिखा है। और अंत में अगर बात करेंगे रेल विकास निगम की तो वहां पर नतीजे बढ़िया आते हुए दिखे हैं। आय 20 परसेंट बढ़कर आई है, मार्जिन में भी थोड़ा इंप्रूवमेंट देखा गया 5.9 परसेंट से बढ़कर 6 परसेंट पर, और मुनाफे में भी आपको 28 परसेंट की बढ़ोतरी दिखेगी।
रिज़ल्ट सीज़न में हमको एक बदलाव करने की बहुत ज़रूरत है। अभी अभी मुझे ऐसा लग रहा है।
जी।
जितने भी हमारे रिसर्च एनालिस्ट है जो ये नतीजे पढ़े इनको सबको एक एक पानी की ग्लास साथ में देनी
<laughs> ज़रूरत पड़ती है सर।
है ना? स्पेशली मतलब आखिर के सात आठ दिन में तो ऐसा कर ही लेना चाहिए है ना?
आखिर के सात आठ दिन हाँ। और इतने नंबर्स होते हैं तेज़ी तेज़ी से सारे बोलने होते हैं और परेशानी आ जाती है उससे।
तो गला ही सूख जाता है।
गला सूख जाता है बिल्कुल।
पता चला कि मतलब इतनी स्पीड से आराम साढ़े तीन बजे तक मार्केट खुला है आराम से पढ़िए।
हम्म कहाँ से करें?
अनिल जी एक टाइम था हम सब मिलके पाँच पेपर लेके आते थे अब एक एक आदमी पाँच पाँच पेपर लेके आते हैं।
हाँ रिसर्च पर आजकल आप देख भी रहे होंगे थोड़ी कम आ रही है क्योंकि नतीजों के सीज़न से फुर्सत ही नहीं मिल रही तो उसके बाद।
हाँ बिल्कुल। हम्म। एग्जैक्टली निकालेंगे। चलिए सेकंड राउंड करते हैं शुरू। वरुण आपसे बताइए।
ओके तो सबसे पहले पीबी फिनटेक यहाँ जो कंपनी का नुकसान है वो और बढ़ चुका है। 111 करोड़ के नुकसान के मुकाबले इस बार 204 करोड़ का नुकसान किया है। हालाँकि रेवेन्यूज जो है वो भी दुगने हुए हैं 238 करोड़ से बढ़ के 505 करोड़। जम्मू एंड कश्मीर बैंक या एन आई सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट बढ़े हैं, लेकिन कंपनी का जो मुनाफा है वो भी 104 करोड़ से बढ़ के एक करोड़। हालाँकि एनपीएस जो है कंपनी के बढ़े 8.67 परसेंट से बढ़ के 9.09 परसेंट के आसपास आए हैं। रेलटेल कॉर्पोरेशन अच्छा परफॉर्मेंस है, रेवेन्यू तेईस परसेंट बढ़े हैं, मार्जिन उन्नीस परसेंट से घट के 17.8 परसेंट, मुनाफा जो है उसमें 22 परसेंट का उछाल है। वाटेक वबाग मिले जुले नतीजे, रेवेन्यू चार परसेंट गिरे हैं, मार्जिन में भी गिरावट है 4.97 परसेंट से 3.6 परसेंट, मुनाफा जो है उसमें बढ़ोतरी है 15 करोड़ से बढ़ के सीधे 30 करोड़ पे आया है। पतंजलि फूड्स यहाँ दमदार नतीजे हैं, रेवेन्यू सैंतीस परसेंट बढ़े हैं, मार्जिन हालाँकि थोड़े गिरे हैं 6.29 परसेंट से गिर के 5.4 परसेंट, मुनाफे में 40 परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी है, एक सौ तिहत्तर करोड़ से दो सौ चालीस करोड़ के आसपास आया है। डॉलर इंडस्ट्रीज यहाँ पे भी मार्जिन में थोड़ा गिरावट है, रेवेन्यू जो है 77 परसेंट बढ़े हैं, मार्जिन सात परसेंट के आसपास की गिरावट है, मुनाफा 20 परसेंट बढ़ा है, 27 करोड़ पे आया है, 22 करोड़ से बढ़ के। और एलेम्बिक यहाँ पे एलेम्बिक लिमिटेड है जहाँ पे रेवेन्यूज करीब 21 परसेंट बढ़े हैं, मार्जिन में बढ़ोतरी है 19.6 परसेंट से बढ़ के 24.5, मुनाफा जो है वो फ्लैट रहा है करीब करीब 3.85 करोड़ के आसपास।
ओके नुपुर बताएँ आज के और आखिरी सेट ऑफ़ नतीजे कौन से हैं?
सबसे पहले एच काफ़ी बढ़िया नतीजे आते दिखे, 75 परसेंट से बढ़कर कंपनी की आय आई है और जो कामकाजी मुनाफा है वो ढाई गुना ऊपर है इस बार। मार्जिन भी साढ़े सत्रह परसेंट से बढ़कर साढ़े पच्चीस के आसपास आते दिखे हैं। आजकल मुनाफे से घाटे में आ चुकी है अब कंपनी, हालाँकि जो आय है वो वहाँ पे थोड़ी डाउनफॉल देखी गई है, सेवनटीन परसेंट से कम होकर इस बार कंपनी की आय आई है। जो मार्जिन है वहाँ भी काफ़ी दबाव था, काफ़ी दबाव आते दिखाए। सी एस सी मिक्स मिले जुले नंबर आते दिख रहे हैं यहाँ पे 28 परसेंट से कंपनी की आय बढ़कर आई है, जो मार्जिन है वो 24 परसेंट से कम होकर 16 परसेंट के आसपास आते इस बार दिखे। कोचिन शिपयार्ड काफ़ी बढ़िया नतीजे लग रहे हैं यहाँ पे कंपनी के, क्योंकि 34 परसेंट से कंपनी की आय इस बार बढ़कर आई है। जो मार्जिन है वहाँ वो भी 6.3 परसेंट से ऊपर होकर 7.2 परसेंट के आसपास आते दिखे। एंटनी वेस्ट काफ़ी बढ़िया नतीजे हैं यहाँ पे कंपनी के, 62 परसेंट से कंपनी की आय बढ़कर आई है। मार्जिन हालाँकि थोड़े दबाव में 26 परसेंट से कम होकर 19 परसेंट के आसपास आते इस बार दिखे। अरविंद फैशन काफ़ी बढ़िया नतीजे आते दिखे कंपनी के, हालाँकि जो बेस था वो काफ़ी लो था लॉकडाउन के चलते, लेकिन कंपनी की जो आय है वो तीन गुना से बढ़कर आई है। कामकाजी मुनाफा इस बार सौ नाइन्टी टू करोड़ के आसपास दिखा है और इस बार कंपनी ने काफ़ी कम किए अपने losses को बॉटम लाइन पे पर।
ओके, तो ढेरों नतीजे आए हैं और ये सारे नतीजे आपके लिए, बट कुछ खबरें भी हैं अरमान, बताएँ कौन सी हैं ये खबरें?
जी, सबसे पहले एयरलाइन स्टॉक्स पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि अब जो 31 अगस्त से हवाई जो किराए हैं उस पर जो लगी रोक है वो हट जाएगी और ये जो कैप है वो लगाई थी सितंबर 2021 में और अब कंपनियाँ, इसका मतलब ये है कि अब कंपनियाँ तय कर सकती है कि उनके न्यूनतम और अधिकतम किराया कितना हो सकता है। <clears throat> आईजीएल, एमजीएल और गुजरात गैस पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि सरकार ने जो गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनके लिए एलोकेशन बढ़ाया है और बाकी इंडस्ट्रीज से गैस को डाइवर्ट किया जाएगा और उसके चलते जो सीएनजी, पीएनजी के दामों में बड़े उछाल को काबू में लाने के लिए यह कदम उठाया गया है। कुछ प्रमोटर्स एक्शन है जिसमें किर्लोस्कर न्यूमेटिक है, जिसमें प्रमोटर्स ने 15% हिस्सेदारी बेची और खरीदने वालों की लिस्ट में काफ़ी काफ़ी सारे फंड्स हैं जिसमें वैल्यू क्वेस्ट है, आईसीआईसीआई प्रू है, एलएनटी है, आदित्य बिरला सन लाइफ है, टाटा म्यूचुअल है, जिन्होंने खरीदे हैं। किर्लोस्कर फेरस की अगर बात करेंगे आप तो यहाँ पर प्रमोटर्स ने लगभग लगभग इकतीस लाख शेयर्स जो हैं वो बेचे हैं और निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड ने 15 लाख शेयर्स खरीदे हैं। जेके पेपर जिसमें रेनेसेंस इमर्जिंग मार्केट्स ने लगभग 11 लाख शेयर्स जो हैं वो खरीदे हैं। और अंत में अगर जेंसार टेक्नोलॉजी की अगर बात करेंगे तो अमनसा होल्डिंग ने लगभग 72 लाख शेयर्स बेचे हैं और वहीं प्लूटस वेल्थ ने 75 लाख शेयर्स खरीदे हैं।
ठीक है, तो ये है आपके लिए सारी खबरें और कल कुछ जो प्रमोटर एक्शन बल्क डील्स हुई थी वो भी। आइए अब जानते हैं आज ब्रोकरेजेस क्या कह रही हैं एफआईआर में।